Hello student, welcome to Swati's classes. आज हम देखेंगे सेकेंड स्टैंडर्ड का इंग्लिश यूनिट 1 और यूनिट 1 में हम देखने वाले हैं आज 1.2 activity time. तो यहाँ पे आपको सिर्फ एक्टिविटी करनी है, जो कि जैसे हम गेम खेलते हैं उसी तरीके से दिया हुआ है। और ये आपके फ्रेंड्स के साथ भी आप कर सकते हो या फिर घर पे आपके फैमिली मेम्बर्स है उनके साथ भी आप ये गेम खेल सकते हो, एक्टिविटी कर सकते हो। तो देखिए आपको दिया क्या है, let's play. तो फर्स्ट आपको करना है कि फॉर्म पेयर्स, आपको पेयर्स बनानी है, मीन्स यहाँ पे आपको दो लोग लगने वाले हैं। सेकेंड है close your eyes. Now one of you put your finger on any letter on the blue card. आपको आपकी आईज क्लोज करनी है और उसके बाद जो ब्लू लेटर है, ब्लू बॉक्स आपको दिया है, कार्ड दिया है, उसके ऊपर आपको एक लेटर के ऊपर फिंगर रखना है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कौन से कार्ड आपको दिए हैं। देखिए यहाँ पे पिंक कलर का एक कार्ड है और दूसरा है ब्लू कलर का। तो पिंक कलर के कार्ड में आपको क्या दिया है, तो वॉवल साउंड दिए हैं, A E I O U। ये पांच जो लेटर्स होते हैं उन्हें वॉवल साउंड कहा जाता है। एंड जो बाकी के बचे हुए लेटर्स है यहाँ पे ब्लू कलर के कार्ड में आपको दिए, इनको कंसोनेंट कहा जाता है। तो यहाँ पे अगर सबसे पहले आप क्या करते हो कि पेयर फॉर्म करने हैं, उसके बाद आपको आईज क्लोज करनी है और आप क्या करोगे, ब्लू कलर के कार्ड के ऊपर आपकी फिंगर रखोगे। आपने आईज क्लोज किया है तो आपको पता नहीं होगा कि किस आपके लेटर पे आपने क्या किया है, फिंगर रखा हुआ है। सपोज आपने यहाँ पे किया है कि बी के ऊपर आपने फिंगर रख दिया है। फिर नेक्स्ट क्या करोगे, now your partner will put the finger on any letter on the pink card. अभी आपका पार्टनर जो भी रहेगा, आपका फ्रेंड हो, आपका ब्रदर सिस्टर जो भी है, वो अभी क्या करेंगे, यहाँ पे किसी भी एक जो है लेटर के ऊपर जो पिंक कार्ड में दिया है उसके ऊपर फिंगर रखेंगे। सपोज यहाँ पे उसने रख दिया यहाँ पे ए के ऊपर finger. Now open your eyes, अभी आप दोनों को आईज खोलनी है। Now each one of you has one letter of the alphabet. तो आप दोनों के पास अभी एक एक लेटर है, एक के पास बी है, दूसरे के पास ए है। Each pair has two letters. अभी पेयर मीन्स आप दोनों के पास मिलके कितने लेटर्स है, तो दो लेटर्स है, A and B. Write as many words as you can which have both the letters you pick. तो आपने दो लेटर जो पिक किए हैं उनसे कई सारे वर्ड्स आपको बनाने हैं। तो कैसे बनाओगे, ए एंड बी दिया है तो कौन सा लेटर बन सकता है, कौन सा वर्ड यहाँ पे आप बनाओगे, तो BAT bat बना सकते हो, BALL बना सकते हो, उसके बाद BAG bag भी बना सकते हो। तो ऐसे अलग अलग वर्ड्स आपको फॉर्म करने हैं, कैसे, ए एंड बी को साथ में लेकर। सीक्वेंस अगर यहाँ पे ऑर्डर चेंज हो जाएगा, पहले ए आएगा बी आएगा तो भी चलेगा, लेकिन आपको ऐसे कई सारे वर्ड्स बनाने होंगे इन दोनों कार्ड से जो लेटर है आपने पिक किए हैं। देखिए आपको यहाँ पे दिया हुआ है, जो फर्स्ट पेयर आपको दिख रहा है, एक गर्ल एंड बॉय है। तो इन्होंने क्या किया है, कौन से वर्ड बनाए हैं, सीट, फिश एंड ईज। तो इन्होंने कौन से लेटर पिक किए होंगे ऐसे आपको लगता है? तो I and S जो है आपको कॉमन दिखेगा कि जो यहाँ पे गर्ल है उसने क्या किया होगा कि एस के ऊपर यहाँ पे फिंगर रखा होगा, उसके बाद जो बॉय है उसने वॉवल साउंड में से आई को चुना होगा, पिक किया होगा। तो एस एंड आई आएगा, ऐसे वर्ड्स आपको बनाने हैं जैसे उन्होंने बनाया है sit, SIT sit, FISH fish and IS is. जैसे कि आप HIS his भी कर सकते हो। तो इसी तरीके से वर्ड्स आपको बनाते जाने हैं इन दो लेटर्स के हेल्प से। नेक्स्ट देखिए आपको दिया है यहाँ पे कि ये जो दो गर्ल्स हैं इन्होंने पेयर बनाई है और फिर उन्होंने ये गेम प्ले किया है। तो उनके पास वर्ड्स कौन से है, गोट, डॉग एंड फ्रॉग। तो इसमें कॉमन आपको लेटर्स कौन से दिख रहे हैं, तो ओ एंड जी, कि इसमें से एक गर्ल ने क्या किया होगा, जी के ऊपर फिंगर रखा होगा और दूसरी ने जो है वॉवल साउंड कौन सा लिया होगा, ओ। कि आपको यहाँ पे कौन से वर्ड मिल गए फिर, गोट है, डॉग है, फ्रॉग है। तो इसी तरीके से आप अलग भी, मतलब ओ एंड जी आ सकता है, ऐसे अलग भी आप वर्ड्स बना सकते हो। नेक्स्ट जो पेयर दिया है बॉयज़ का, इन्होंने क्या किया है, बैट, टॉल, टेबल, इस तरीके के क्या किए हैं, वर्ड्स को बनाया है। तो यहाँ पे कॉमन कौन सा दिख रहा है आपको, ए एंड टी, कि एक बच्चे ने यहाँ पे क्या किया होगा, टी के ऊपर फिंगर रखा होगा और दूसरे ने जो है ए के ऊपर रखा है। तो उन्होंने वर्ड्स बनाया है बैट, टॉल एंड टेबल। तो इसी तरीके से स्टूडेंट आपको क्या करना है, आपके घर पे आपके फ्रेंड्स हो या फिर आपके पेरेंट्स हो या फिर आपके ब्रदर सिस्टर हो, उनके साथ ये गेम जो है आप इजीली खेल सकते हो और इससे क्या होगा कि आपको नए नए वर्ड्स बनाना आ जाएगा। नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। यहाँ पे आपको दिया है थिंक एंड आंसर। आपको क्या करना है, सोचना है और फिर आंसर देना है। तो देखिए पिक्चर में आपको क्या दिख रहा है, क्लासरूम का पिक्चर दिया हुआ है। और नेक्स्ट हम देखेंगे यहाँ पे कन्वर्सेशन जो हुआ है टीचर एंड चिल्ड्रंस के बीच में, वो हम देखेंगे। Teacher said good morning children, then children said good morning teacher. जैसे कि हम लोग क्लास में करते हैं, विश करते हैं टीचर को गुड मॉर्निंग एंड टीचर भी बच्चों को करती है good morning wish. Teacher said what is your name. तो यहाँ पे एक गर्ल को उन्होंने क्वेश्चन किया है what is your name. तो Tejal said my name is Tejal. तो जो गर्ल है उसका नाम यहाँ पे क्या दिया है, तेजल दिया है। Teacher said what is the first letter of your name. तो तेजल जो वर्ड है उसमें फर्स्ट लेटर आपको क्या दिखाई दे रहा है, टी दिखाई दे रहा है। तो तेजल सेड टी, कि उसके नाम का फर्स्ट लेटर कौन सा आता है, टी आता है। Teacher said what is the last letter of your name. कि तेजल में लास्ट लेटर कौन सा आ रहा है, यहाँ पे आपको दिखेगा कौन सा लेटर है, एल है। तो तेजल ने कहा है कि लास्ट लेटर कौन सा है, एल है।
Teacher said how many letters are there in your name. तो तेजल वर्ड में कितने लेटर्स आते हैं आप भी काउंट कर सकते हो, तो कितने हैं? 5। तो तेजल ने आंसर किया है 5। Teacher said tell any word that begins with the first letter of your name. तो टीचर ने कहा है तेजल को कि तुम्हारा नाम जो है, जो फर्स्ट लेटर है उसी लेटर से आपको क्या करना है, दूसरा एक वर्ड बनाना है जिसका स्टार्टिंग लेटर सेम होगा। तो तेजल का फर्स्ट लेटर कौन सा था? टी था। तो तेजल ने यहाँ पे वर्ड बनाया है टाइगर। तो इसी तरीके से आपको क्या करना है, ये भी गेम आप क्या कर सकते हो, घर पे खेल सकते हो कि जो भी आपका नाम है उसका फर्स्ट लेटर लेना है आपको एंड उसी लेटर से आपको क्या करना होगा, नया वर्ड बनाने हैं। तो ये भी आप घर पे इजीली कर सकते हो। जैसे कि अगर किसी का नाम दक्ष है तो इसमें स्टार्टिंग वर्ड क्या आएगा, स्टार्टिंग लेटर क्या आएगा, डी आएगा। तो डी से फिर आप क्या बना सकते हो, किसी एनिमल का नाम भी बना सकते हो, फ्लावर हो, कोई भी चीज़ आप बना सकते हो। तो डी से आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे सपोज डियर बना सकते हो। अगर किसी थिंग का नाम आपको लिखना है तो ड्रम भी लिख सकते हो। तो इसी तरीके से आप भी क्या कर सकते हो, अपने नाम के फर्स्ट लेटर के साथ अलग अलग नाम भी बना सकते हो। तो स्टूडेंट यही थी एक्टिविटी जो हमने फर्स्ट एक्टिविटी देखी, वो भी आप घर पे ट्राई कीजिए और जो सेकंड वाली है वो भी आप ट्राई कर सकते हो, जिससे क्या होगा कि आपको नए वर्ड्स फॉर्म करने ईजिली आ सकते हैं। तो I hope student आपको जो भी मैंने यहाँ पे समझाया है अच्छे से समझ में आया होगा। आपको वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए।